हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने microencapsulation के बारे में। तो हम देख रहे थे अपनी novel drug delivery system मतलब NDDS B pharmacy seven semester, और बात करेंगे हम इसमें अपनी यूनिट सेकंड जिसमें हमारे टोटल तीन चैप्टर हैं। तो पहला हमारे इसमें चैप्टर आता है microencapsulation को, तो इसी को हम आज की इस कंप्लीट वीडियो में हम Cover करेंगे, यानी कि ये एक ही वीडियो में आपको ये पूरा चैप्टर हमारा Cover हो जाएगा। बाकी इसमें जो हमारे आगे के दो चैप्टर हैं उनके लिए हम सेपरेट एक एक वीडियो बनाएंगे और वो भी हमारे Cover हो जाएंगे बहुत जल्दी। तो चलिए यहाँ पर हम microencapsulation को स्टार्ट करते हैं। तो इसके अगर हम सिलेबस के बारे में बात करें, इसमें क्या क्या है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि इसमें से हमारा क्वेश्चन कौन सा बनता है, इसको हम थोड़ा सा देखें। तो इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे डेफिनेशन क्या होती है, फिर इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज की बात करेंगे, फिर इसके हमारे एक टर्म आता है माइक्रो पार्टिकल जिसमें माइक्रोस्फीयर एंड माइक्रो कैप्सूल, ये तीन वर्ड हमारे आते हैं। Then हमारे इसमें आता है मेथड ऑफ microencapsulation, या हम इसको बोल सकते हैं microencapsulation technique बोल सकते हैं। फिर इसमें आती है हमारी एप्लीकेशन। अब अगर इसमें हम इंपॉर्टेंट की बात करें, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है वो हमारा रहेगा टेक्निक्स ऑफ microencapsulation या मेथड्स ऑफ microencapsulation, यानी कि ये हमारे एक कंपाउंड होते हैं या एक डोजेस फॉर्म है, उसको हम कैसे फॉर्म करते हैं, उसके लिए कौन कौन से मेथड या टेक्निक का यूज़ करते हैं, वो वाला पार्ट हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है पूरे चैप्टर में और एग्जाम में काफ़ी बार ये हमारा आया जाता है। ठीक है, बाकी डेफिनेशन तो हमारी मच मोर इंपॉर्टेंट है ही। फिर कई बार हमारे मतलब ऐसा हम बन के आ जाते हैं क्वेश्चन की कई बार हमारा आ जाएंगे डिसएडवांटेज या लिमिटेशन ऑफ microencapsulation या एडवांटेज या मेरिट के नाम से आ जाएगा, या कई बार शॉर्ट नोट आ जाता है हमारा इस माइक्रो पार्टिकल के ऊपर जिसमें हमारे माइक्रोस्फीयर या माइक्रो कैप्सूल है, तीनों में से किसी पर भी आएगा, आपको ये तीनों के ही बारे में जनरल लिखना पड़ेगा। तो ये हमारे टर्म कभी-कभी शॉर्ट में आ जाता है, बाकी एप्लीकेशन आप शॉर्ट में पता कर लेना। तो ये सारे के सारी जो चीज़ें हैं ना हमारी, ये हम आज की इस वीडियो में कंप्लीट Cover करने वाले हैं। तो देखा जाए तो जो हमारी यूनिट सेकंड है इसमें तीनों चैप्टर है ना, तीनों में से हमारा एक एक क्वेश्चन तो बनता ही है, यानी कि अगर ये जो आज की हमारी वीडियो है इसमें लगभग आपको टेन मार्क्स का कंप्लीट Cover होने वाला है। तो इस वीडियो को आपको जरूर और कंप्लीट देखना है, चाहे आप एक बार को स्पीड बढ़ा लेना, लेकिन वीडियो आपको कंप्लीट देखनी है। तो चलिए समझते हैं अपने इस microencapsulation को, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। चलिए, तो microencapsulation, अगर हम इस वर्ड को पहले थोड़ा सा तोड़ कर देखें तो ये वर्ड हमारा तीन पार्ट्स में यहाँ पे टूट जाता है। पहले नंबर पे हमारा आता है माइक्रो, सेकंड नंबर पे आता है इन, और थर्ड नंबर पे हमारा आता है कैप्सुलेशन। तो देखो, इनकैप्सुलेशन वर्ड से आपने ये पहले भी सुना होगा, जिसका मतलब क्या होता है कि यहाँ पर इनका मतलब होता है इनसाइड यानी कि अंदर, या हम यहाँ पर इनकी जगह इनसाइड भी लिख सकते हैं। और कैप्सुलेशन वर्ड आपको कुछ कैप्सूल जैसा मिलता हुआ लग रहा है ना, जैसे कैप्सूल की कहीं बात हो रही हो। तो अगर यहाँ पर हम इनकैप्सुलेशन वर्ड को देखें तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर क्या होगा कि हमारा जो ड्रग है वो वो किसी कैप्सूल के अंदर इंट्रैप्ड है या इनक्लोज्ड है। यानी कि यहाँ पर अगर मैं आपको एग्जाम्पल दिखाऊं, जैसे यहाँ पर आपको अगर मैं एक कैप्सूल के बारे में दिखाऊं, ये कैप्सूल, तो ये से देख के आप बोल सकते हो कि ये हमारा एक इनकैप्सुलेशन की प्रोसेस है। I hope आपको ये क्लियर दिख रहा होगा थोड़ा। तो ये हमारा जो है ना एक्चुअल में ये इनकैप्सुलेशन का है एक एग्जाम्पल है। तो अब अगर मैं आपको थोड़ा दिखाऊं कि ये पूरी प्रोसेस हमारी कैसी है, तो अगर मैं इस कैप्सूल को पहले थोड़ा सा ओपन कर देता हूँ, तो एक मिनट, तो यहाँ आप इस तरह देख सकते हो कि ये हमारे हैं ड्रग पार्टिकल, जो ड्रग की छोटी छोटी पैलेट्स है हमारी, यानी कि ये ड्रग पार्टिकल हमारे पैलेट फॉर्म में है, ये हमारा क्या है ड्रग एक्चुअल में, ये हमारा क्या है पॉलीमर है, जो हमारा बेसिकली जेलेटिन वगैरह होता है, जिससे हम यूज से ये कैप्सूल की सेल बनाते हैं। तो ये भी हमारे एक तरह से बोल सकते हैं पॉलीमर है। अब यहाँ पर किया क्या जा रहा है कि इस ड्रग को इस पॉलीमर सेल, यानी कि जो हमारे ये कैप्सूल टाइप है, इस पॉलीमर सेल के अंदर हम क्या कर देंगे, भर देंगे, और इसको हम बोल सकते हैं एक तरह से इनक्लोज्ड करना। यानी कि हमने एक्चुअल में किया क्या कि हमने इस कैप्सूल सेल जो हमारा है जेलेटिन का सेल है, इसके अंदर हमने इस पूरे ड्रग पार्टिकल को अंदर भर दिया, और यही जो भरने की हमारी पूरी प्रोसेस है इसी को हम क्या बोलते हैं, इनकैप्सुलेशन बोलते हैं। अब यहाँ पर एक वर्ड हमारा और ऐड हो रहा है इन दोनों के अलावा, वो वर्ड हमारे यहाँ पर आता है माइक्रो। तो माइक्रो वर्ड से हम सिंपल समझ सकते हैं कि स्मॉल पार्टिकल है, यानी कि जो टोटल हमारी microencapsulation की प्रोसेस है उसमें हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर हम अपने ड्रग पार्टिकल को किसी भी एक कैप्सूल फॉर्म या किसी पॉलीमर सेल के अंदर इंक्लोज कर रहे हैं, और ये जो हमारे पार्टिकल्स इसमें यूज हो रहे हैं वो हमारे क्या होंगे, स्मॉल पार्टिकल्स होंगे, यानी कि छोटे स्केल के छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे। और तभी हमारा ये भी कोई देखा जाए कितने छोटे पार्टिकल्स ही हमारी है, और ये जो हमारी पॉलीमर की सेल बनी है ये मिली किससे बनकर है, बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, उन्हीं से मिलकर हमारी ये पॉलीमर की सेल बन जाती है। तो इसीलिए इसको microencapsulation बोला जाता है कि यहाँ पर बेसिकली हम कर क्या रहे हैं कि अपने जो ड्रग के छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं उनको हम क्या कर रहे हैं, एक माइक्रोमेरेटिक पार्टिकल्स होगा छोटा वाला जो जिससे हमारी ये पॉलीमर की सेल बनी होगी, उसके अंदर हम इस पूरे को इनक्लोज कर देते हैं। तो जस्ट जो मैंने आपको ये कैप्सूल दिखाया, एक्चुअल में ये सिर्फ एक एग्जाम्पल मैंने आपको समझाने के लिए बनाया, एक्चुअल में हमारा कैसा होगा जो microencapsulation है वो चलो मैं आगे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमारा ये पूरा सेल मैंने फिर से भर दिया ड्रग इसके अंदर। तो ये भी एक तरह से हमारी इनकैप्सुलेशन प्रोसेस को आप समझने के लिए ये एकदम परफेक्ट एग्जांपल है कि कैसे आप इसको समझ सकते हो कि हमारा कोई भी ड्रग पार्टिकल है उसको हम किसी भी पॉलीमर सेल के अंदर क्या कर देते हैं, इनक्लोज कर देते हैं, बंद कर देते हैं, और देन हमारा इस तरह का पूरा एक ड्रग तैयार हो जाता है। तो इसी को हम बोलते हैं microencapsulation की हमने यहाँ पे क्या किया, अपने ड्रग को इनक्लोज कर दिया। तो अगर हम इसकी अब डेफिनेशन पढ़ें तो हम बोल सकते हैं कि it is a process in which solid, liquid और इवन गैसेस, समटाइम गैसेस का भी हम यूज़ करते हैं, लेकिन मोस्टली हमारी जो है सॉलिड के पार्टिकल और लिक्विड ड्रग, यानी कि ये दो ड्रग जो हमारे ड्रग पार्टिकल है ना वो सॉलिड या लिक्विड फॉर्म वाले को ही हम मोस्टली यूज़ करते हैं। तो it is a process in which solid, liquid और even gas are enclosed within the microscopic particle such as polymer by forming thin coating of coating material. यानी कि अगर सिंपल देखा जाए तो जो हमारी ये ड्रग पार्टिकल है इसके ऊपर एक तरह से ये हमारी क्या हो गई है, एक तरह से कोटिंग हो गई है, पूरा एक तरह से फिल्म बन गई है हमारी जो कैप्सूल है जहाँ हमारे फॉर्म में है। तो वही हमारी है कि हमारे जो भी microencapsulation है उसमें एक्चुअल में सॉलिड या लिक्विड के जो भी हमारे पार्टिकल होंगे उसको हम इनक्लोज्ड कर देते हैं किसी भी पॉलीमर के अंदर, और जो पॉलीमर है वो हमारे क्या करेगा, एक थिन फॉर्मिंग लेयर बना देगा, पूरी फिल्म सी बना देगा। तो यही हमारा क्या है, microencapsulation है। बाकी आप समझो कि हमें microencapsulation की एक्चुअल में ज़रूरत क्यों पड़ी, यानी कि हमें ऐसा भाई क्या हो गया, हम ड्रग था डायरेक्ट भी ले सकते थे, टैबलेट अच्छी खासी चल रही थी, सब कुछ हो रहा था, फिर हमें इस microencapsulation की ज़रूरत क्यों पड़ी।
तो उसके लिए आप समझो कि ये हमारे पास क्या है, एक ड्रग है, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब मान लो इस ड्रग का क्या है, टेस्ट अनप्लीजेंट है, मतलब बहुत ही बिटर टेस्ट है या कड़वा है। अब अगर ऐसे ड्रग को, यानी कि यही मैं आपको अगर टैबलेट छोटी छोटी दिखाऊं, एक दो हमारे ड्रग बाहर रह गए, ये जैसे हमारे ड्रग का छोटा सा पार्टिकल है, तो इसका मान लो टेस्ट हमारा बहुत ही गंदा सा होगा, यानी कि अब इसको टेस्ट को कोई डायरेक्टली खाएगा और टंग पे लगेगी तो हो सकता है उसका वॉमिटिंग हो जाए उसको, या वो इसको खा ही ना पाए। तो ये सब के चक्कर में हमारी एक प्रॉब्लम आई कि कुछ ड्रग हमारे क्या थे, उनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा कड़वा गंदा था। कुछ होते हैं अनप्लीजेंट ऑर्डर, मतलब उनकी स्मेल बहुत गंदी थी, यानी कि इसको अगर हम पास लेके जाएंगे खाएंगे तो भाई माउथ से ही, और माउथ से नोज़ के पास ही है, तो भाई जो बहुत ही गंदी स्मेल है उसको आप सहन नहीं कर सकते। समटाइम क्या होता है, कुछ ड्रग ऐसे होते हैं जिनको आप मान लो खा रहे हो तो ओवरऑल वो आपके स्टमक में जाएंगे। अब स्टमक में क्या होता है, हमारा एसिड प्रेजेंट होता है, तो कुछ हमारे ऐसे ड्रग होते हैं जो एसिड में जाके खराब हो जाते हैं। और मान लो कौन से मोस्टली हमारे ऐसे कौन से ड्रग होते हैं जो ड्रग हमारे इंटेस्टाइन में जाके अपना इफेक्ट दिखाते हैं, यानी कि उनको एसिड से मतलब नहीं है, इंटेस्टाइन में जाना है, एब्जॉर्ब होकर अपना इफेक्ट दिखाना है। तो एसिड ड्रग हमारे पेट में जाके क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं। कुछ इसके उल्टे होते हैं, यानी कि कुछ ऐसे ड्रग होते हैं जो पेट में अगर जाएंगे, जीआईटी में जाएंगे तो इरिटेशन कॉज करते हैं। भाई स्टमक वगैरह में क्या करेंगे, इरिटेशन कॉज करेंगे, भाई जलन वगैरह क्रिएट कर देंगे। कभी-कभी होता है ना पेट में जलन होती है जब आप ज़्यादा कैफीन वगैरह यूज़ कर लेते हो, ज़्यादा पैरासीटामोल खाने के बाद भी कभी-कभी जलन होती है अगर आप ज़्यादा कर लेते हो, तो ये सब भी हमारे क्या कर सकते हैं, जीआईटी में इरिटेशन कॉज कर सकते हैं। समटाइम हमको क्या होता है, आपने पिछले वाला चैप्टर हमारा पूरा पढ़ा ही है जिसमें हमारा कंट्रोल ड्रग डिलीवरी सिस्टम था और पॉलीमर के बारे में भी आप पढ़ चुके हो। तो सी डी डी एस जो हमारा था उसमें आपने देखा था कि हम ड्रग को क्या कर रहे थे, सस्टेंड बना रहे थे, प्रोलॉन्ग बना रहे थे, डिलेड बना रहे थे, कंट्रोल रिलीज बना रहे थे। तो इन सब के लिए भी हमें अगर कुछ बनाना है तो हमें इसी इनकैप्सुलेशन वाली प्रोसेस का यूज़ करना होगा। उसके बाद क्या होता है कि कई केस में ऐसा देखा गया कि कुछ ड्रग हमारे क्या है, इनकम्पैटिबल है एक दूसरे के साथ में, तो अगर हम एक दूसरे ड्रग को खाएंगे तो वो इफेक्ट एक तरह से गड़बड़ कर सकते हैं वहाँ पर। तो हम क्या कर सकते हैं, जो एक दूसरे ड्रग आपस में मिक्स नहीं हो रहे हैं, मान लो कि मान लो यहाँ दो तरह के ड्रग हैं, एक हमारा ये ड्रग है, ये ये आपस में हमारे अच्छे से मिक्स नहीं हो रहे, तो हम क्या करेंगे इसी की तरह से आपको यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस वाले कैप्सूल के अंदर में कुछ हमारे येलो कलर के हैं, कुछ ब्लैक कलर के हैं, कुछ रेड कलर के हैं। अब मान लो ये ऐसे ड्रग थे जिनकी आपस में बन नहीं रही थी, तो हमने यहाँ पर microencapsulation में क्या किया एक्चुअल में कि हमने इन सबको, जो हमारे ये तीनों तरह के, इन सबको हमने कैप्सूल के अंदर बंद किया और पेट के अंदर डाल दिया। अब भाई मिक्स करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, पेट में जाएंगे अपने आप जो जिसको जो इफेक्ट दिखाना होगा वो दिखा के आ जाएगा। तो इनकम्पैटिबल वाली चीज़ों में भी हमको ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो ये कुछ ऐसी प्रॉब्लम थी, इसको हमने ठीक करने के लिए क्या किया कि ये हमने ड्रग लिया। अब यहीं पर हमने क्या लिया, एक पॉलीमर के सबस्टांस ले लिया। कोई भी पॉलीमर हमारे होते हैं, मिथाइल सेलुलोज ले लो, एथाइल सेलुलोज हो गए, वो हमने पॉलीमर ले लिया। अब हमने क्या किया, इस पॉलीमर के इस ड्रग के ऊपर क्या कर दी, कोटिंग कर दी। देखो मच्छर भी पड़ने आ गए यहाँ पर। तो हमने क्या किया, इस पॉलीमर के इस ड्रग के ऊपर कोटिंग कर दी। तो इस तरह हमारा हो जाएगा कि मान लो ये हमारे ड्रग के पार्टिकल हैं और हमने ये पॉलीमर की इस तरह कोटिंग कर दी, तो अब ये हमारा पूरा क्या बन जाएगा, एक इस तरह का सेल बन गया पूरा का पूरा।
अब इस केस में क्या होगा कि अगर आप इसको खा रहे हो तो जो हमारे ये पॉलीमर की सेल है, तो भाई ये पॉलीमर का तो कोई अनप्लीजेंट टेस्ट है नहीं, क्योंकि भाई पॉलीमर को हमारा मतलब अच्छा सा टेस्ट वाली कोई यूज़ कर लो, स्वीटिंग यूज़ कर लो, जो गंदा वाला टेस्ट का ड्रग था वो हमारा इसके अंदर है, तो आप इसको बड़े आराम से खा सकते हो। अब ये इसके अंदर ड्रग बंद है तो इसकी स्मेल भी बाहर नहीं आएगी, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। अब ये हमारा बंद है तो भाई पेट में जाएगा, तो अगर हम यहाँ पर वो पॉलीमर का यूज़ कर रहे हैं जो सिर्फ हमारा इंटेस्टाइन में जाके घुलेगा, अगर हम एंट्री कोटेड का यूज़ कर रहे हैं तो इसने हमारे ड्रग को ख़राब होने से भी बचा लिया पेट के अंदर। अब अगर ये ड्रग मान लो पेट के अंदर नहीं इंटेस्टाइन में काम है, तो ये जीआईटी में इरिटेशन भी कॉज नहीं करेगा। अब यहाँ पर ये सस्टेंड, प्रोलॉन्ग, डिलेड और कंट्रोल सारा बन सकता है। क्यों? क्योंकि अगर ये ड्रग हमारा जाएगा तो सबसे पहले पॉलीमर की जो कोटिंग है वो हमारी डिग्रेड होगी, वो हमारी घटेगी, तो ड्रग हमारा ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, लेट हो जाएगा रिलीज होने में, तो हमको सस्टेन रिलीज या प्रोलॉन्ग वाला रिलीज मिल जाएगा। और इनकम्पेटेबल तो भाई आपके पता, मान लो यहाँ दो तीन तरह के हमारे ड्रग हैं जो आपके सामने यहाँ पर भी प्रेजेंट है, इसमें तरह तरह के हमारे दो तीन कलर के हैं, तो मान लो आपस में बनती नहीं है इनकी, आपस में ये मिक्स नहीं होते अच्छे से, तो हमने सबके पैलेट्स बनाए छोटे छोटे और इसके ड्रग इस कैप्सूल के अंदर भर के और हमने दे दिया बंदे को, तो भाई आराम से ये काम चल रहा है। तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अपने ये सारे जो भी प्रॉब्लम थी इनको हम ओवरकम करने के लिए इस पूरे के पूरे microencapsulation का यूज़ करते हैं। अब ये microencapsulation जनरल देखा जाए तो दो तरह से हमारी बन सकती है, इसको आप देख लो। एक हमारा इसमें आता है मैट्रिक्स सिस्टम, एक इसमें आता है रिजर्वायर सिस्टम, जिसके बारे में आप डिटेल्स में CDDS और पॉलीमर वाले केस में पढ़ चुके हो। अब रिजर्वायर में क्या होता है, जो भी हमारे ड्रग्स हैं इनको हम इनक्लोज्ड कर देते हैं पूरे के पूरे पॉलीमर सेल के अंदर, इस तरह से, यानी कि इस जो पॉलीमर है उसके साथ हमारा ड्रग मिला नहीं है, इस पॉलीमर के अंदर वो हमारा बंद हो जाता है, यानी कि ये पॉलीमर की सेल है, इसके अंदर ये हमारे पूरे के पूरे बंद है। मैट्रिक्स सिस्टम में इसका थोड़ा सा उल्टा क्या होता है कि यहाँ पर जो हमारे ड्रग है वो पॉलीमर के साथ ही डिजॉल्व हो जाते हैं। अब डिजॉल्व होके वो इस तरह हो जाते हैं जिसको हम इस तरह मतलब ये जेल टाइप जो हमारा स्ट्रक्चर बनता है इसको इस तरह भी हम यहाँ पर इसको डिफाइन कर देते हैं। तो मैट्रिक्स में क्या होगा कि हमारा धीरे धीरे, यानी कि रिजर्वायर में क्या है, पॉलीमर हमारा धीरे धीरे डिग्रेड होगा और ड्रग हमारा निकलेगा। मैट्रिक्स में क्या है, इतना पॉलीमर डिग्रेड हो गया तो ये ड्रग निकल गया, इतना हो गया तो ये निकल गया, इतना हो गया तो ये निकल गया। तो इस तरह मैट्रिक्स हमारा काम करता है। बस फर्क इतना है, दोनों का काम वही है, हमारे ड्रग को पॉलीमर के अंदर छुपा लेता है, जिससे हमारी ये सारी प्रॉब्लम ओवरकम हो जाती है। पर रिलीज होने पर ये इफेक्ट है कि यहाँ पर हमारा जो ड्रग है वो पूरे इसके अंदर बंद है, पॉलीमर में कुछ नहीं है। यहाँ पर पॉलीमर के साथ ही वो डिजॉल्व हो गए, इनक्लोज हो गए, यानी कि इस तरह वो फंस चुका है, मैट्रिक्स के अंदर एक तरह से फंस चुका है। तो ये हमारे दोनों तरह से काम आती है। तो अगर आपने ये पूरा बेसिक फंडा समझ लिया तो आपको अंदर की चीज़ें बहुत ही आराम से समझ में आने वाली हैं। तो microencapsulation आप समझ गए कैसे बनता है, ये भी आप समझ गए, क्यों बनाते हैं ये भी आप समझ गए। अब इसमें हमारे दो मटेरियल होते हैं एक तरह से, इसमें एक हमारा होता है कोर मटेरियल और एक हमारा होता है कोटिंग मटेरियल। ये ये क्या चीज़ है, तो इसको आप डायग्राम से समझो। ये हमारा रिजर्वायर वाला सिस्टम आप समझ लो, जो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया ये वाला सिस्टम है। तो इसमें दो चीज़ें हमारी होंगी, जो हमारे ये पॉलीमर का सेल है जिसने मतलब इस ड्रग को इनक्लोज किया है, इसको हम बोलते हैं कोटिंग मटेरियल, यानी कि जो हमारा क्या कर रहा है कि कोट हो रहा है ऊपर से, और ये हमारा पॉलीमर कोटिंग भी हम बोल सकते हैं, पॉलीमर का बना है। जो अंदर वाला पार्ट है इसको हम कोर मटेरियल बोलते हैं, और ये एक्चुअल में हमारा वो ड्रग है जिसकी जो प्रॉब्लम को हमें क्या करना है, ओवरकम करना है। तो ये जो हमारा ड्रग वाला पार्ट है इसको तो हम बोल देते हैं कोर मटेरियल, और जो हमारा ये पॉलीमर वाला पार्ट है इसको हम बोल देते हैं कोटिंग मटेरियल। अब ऐसा क्यों है, कोर मटेरियल इसलिए क्योंकि भाई ये हमारा एक्चुअल में ड्रग है और अंदर वाले पार्ट को हम कोर बोलते हैं। कोटिंग मटेरियल इसलिए कि ये जो पॉलीमर है ये हमारा इस ड्रग के ऊपर धीरे धीरे क्या करेगा, इस तरह से लेयर बनाएगा, मतलब कोटिंग करता जाएगा और कोटिंग करते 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 इस पूरे ड्रग को इस तरह से Cover कर लेगा, इसलिए इसको हम कोटिंग मटेरियल बोलते हैं। तो यही दोनों बातें हैं। अब इनके साइज़ के बारे में बात करें तो भाई माइक्रो है तो ज़्यादा बड़ा तो होगा नहीं, तो ये हमारा माइक्रोन से लेकर कुछ मिलीमीटर तक होता है, यानी कि माइक्रोमीटर से मिलीमीटर तक होता है, ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं है। माइक्रोन वाला आप समझ रहे हो बैक्टीरिया के साइज़ का हो गया, तो ज़्यादा भी बड़े नहीं होते हमारे, कुछ मिलीमीटर तक ये हमारे पाए जाते हैं, ठीक है। तो इतने भी हमारे ये बड़े नहीं होते हैं। उसके बाद बात करें तो ये स्मॉल स्पेयर टाइप होते हैं जिनमें ये यूनिफॉर्मली हमारा पूरा डिस्ट्रीब्यूट होता है। बाकी कोर मटेरियल के बारे में यहाँ पे बात आप समझ चुके होंगे कि इसमें मेन हमारा एपीआई जो ड्रग होगा वो होगा, जैसे हमारा विटामिन, एस्प्रिन, ये सारी चीज़ें हो गई। और जो कोटिंग मटेरियल है उसमें हमारे बेसिकली पॉलीमर वगैरह होंगे। एग्जाम्पल देखा जाए तो गम्स हो गए, कार्बोहाइड्रेट हो गए, प्रोटीन्स हो गए, सेलुलोज हो गए जिसमें जेलेटिन, एल्यूमिन आ गया, लिपिड कुछ बी वैक्स हो गए, स्टेरिक एसिड हो गए, सेलुलोज में कुछ मिथाइल सेलुलोज हो गए, ये हमारे सब पॉलीमर के एक तरह से छोटे मोटे टाइप्स हैं। तो ये हमारे कुछ कोटिंग मटेरियल हो गए, ये हमारे कुछ कोर मटेरियल हो गए। इनके बारे में जो नोट्स आपको मिल रहे हैं उसमें आप अच्छे से यहाँ पे पढ़ लेना, ठीक है। तो ये दोनों बातें आप यहाँ पर समझ चुके होंगे। अब हम समझते हैं कुछ एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में। तो एडवांटेज जो मैंने आपको बताया कि भैया अनप्लीजेंट टेस्ट को ये हमारा मास्क कर लेगा, उसको छुपा लेगा, अनप्लीजेंट ऑर्डर या अनएक्सेप्टेबल ऑर्डर को भी हमारे ये मास्क कर देगा। स्टोरेज और हैंडलिंग में काफ़ी ज़्यादा अच्छा ही हो जाएगी क्योंकि जो इसके अंदर का ड्रग है वो हमारा ख़राब वगैरह नहीं होगा। बाकी इनकम्पैटिबिलिटी मैंने आपको बता दिया, दो ड्रगों की आपस में बन नहीं रही तो मिक्स नहीं हो रहे, हमने दोनों को अलग अलग पैलेट्स बनाया और इस कैप्सूल के अंदर भर के और दे दिया, दोनों हमारे बॉडी के अंदर आ गए, चलो चलने दो, ये हो गया हमारा। फिर जी आई इरिटेशन में हमें रिड्यूस करता है ये। बाकी ये हमारे स्टेबिलिटी को बढ़ा देता है और सस्टेन, प्रोलॉन्ग, डिलेड कंट्रोल, किसी भी तरह की हम इसे फॉर्मुलेशन बना सकते हैं। तो अगर आपने पहली यूनिट अच्छे से पढ़ी है ना, नहीं देखी हो तो जाके देख लेना, आपको नोट्स वगैरह वीडियोस वगैरह सारी प्रोवाइड कर दी है फर्स्ट यूनिट की, तो वो जाके आप देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे आराम से बना सकते हैं। डिसएडवांटेज की बात करें तो भाई थोड़ा सा ये हमारा एक्सपेंसिव होता है, यही सारी बातें हैं। दूसरा कभी कभी क्या होता है कि ये सभी तरह के जो हमारे कोर मटेरियल है, यानी कि सभी तरह के जो हमारे ड्रग्स होते हैं उन सब पर ये हमारा सूटेबल नहीं होता है। क्यों नहीं होता? तो इसके मेथड की प्रोसेस पर ये हमारा डिपेंड कर जाता है। कई बार कुछ बार क्या होता है कि हमारा ये इनकम्प्लीट या डिसकंटिन्यूस कोटिंग हो जाती है, आप बना रहे हो कभी ये हमारे ऊपर से सेल अच्छे से नहीं हो पाया, तो ये सब कुछ प्रॉब्लम हमारी आती रहती है। भाई हर चीज़ में अच्छाई के साथ बुराई भी होती है, यही कुछ हमारे डिसएडवांटेज है। बाकी और भी हैं, बुक्स में ज़्यादा मिल जाएंगे, आप शॉर्ट में यहाँ पे देख लो। तो यही हमारे कुछ इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज, ठीक है। ये पढ़ लेना, कई बार ये हमारे पूछ लिए जाते हैं तो आप इनको लिखकर बड़े आराम से आ सकते हो। अब यहाँ पर हमारे कुछ टर्म्स आते हैं, micro particle, microsphere and micro capsule. इनके बारे में आप थोड़ा सा समझ लो, ज़्यादा लॉन्ग में नहीं समझना है क्योंकि ये अगर कभी क्वेश्चन भी आता है तो फाइव या सेवन मार्क्स में आता है और किसी भी एक के बारे में आएगा, आप तीनों के बारे में लिख के आओगे क्योंकि तीनों ही आपस में क्या है, कनेक्टेड है, ठीक है। तो बस तीनों के बारे में आप लिख के आओगे, आपका जो पेज भरने वाला काम है वो बड़े आराम से हो जाएगा। तो माइक्रो पार्टिकल्स की बात करें तो ये हमारे क्या होते हैं, spherical shape micrometrics, micrometric matrix होती है, यानी कि इसमें अगर सिंपल देखा जाए तो माइक्रो पार्टिकल्स हमारे इस वाले शेप के बनेंगे जो यहाँ पर आपको मैंने पहले ही बता दिया था, ठीक है। तो ये हमारे माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं, इनका जो पार्टिकल साइज है वो लगभग एक से लेकर थाउजेंड माइक्रोमीटर तक होता है। तो ये साइज आपको याद रखना है, इसको शॉर्ट में हम जो है एक से थाउजेंड माइक्रोन तक भी बोल सकते हैं। तो ये इनका क्या हो गया, साइज हो गया, छोटे से बड़ा अच्छे तरह का हमारा सारा हो गया। अब क्या होता है कि इसके अंदर जो हमारा ड्रग मॉलिक्यूल्स है वो या तो डिजॉल्व होगा या इंट्रैप होगा या इनकैप्सुलेट होगा या अटैच होगा। यानी कि देखा जाए तो ये दोनों तरह के भी हमारे जो इन्वॉल्वमेंट है ना, ये इस माइक्रो पार्टिकल के अंदर आ जाते हैं। वो हमारा रिजर्वायर भी हो सकता है और मैट्रिक्स भी हो सकता है। ऐसा क्यों है, तो इसको आप थोड़ा आगे यहाँ पे समझो कि सिंपल देखो, यहाँ पर हमारा ये पॉलीमर है, यहाँ हमारा ड्रग पार्टिकल है। हमारा ड्रग पार्टिकल क्या हो गया, इस पॉलीमर के अंदर से आके क्या हो गया, अच्छे से डिजॉल्व हो गया या इंट्रैप हो गया, अच्छे से फंस गया और हमारी इस तरह से ये पूरा माइक्रो पार्टिकल बन जाता है। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ बीच में भी आपको ये पॉलीमर की लाइनें दिख रही हैं, तो आप इसको जो है मैट्रिक्स सिस्टम बोल सकते हो। एक तरह से जो मैंने आपको बताया मैट्रिक्स और रिजर्वायर दो सिस्टम होते हैं। डिटेल्स के लिए आप यूनिट फर्स्ट देख सकते हो। तो यही हमारा है कि ये मैट्रिक्स वाला पूरा सिस्टम हमारा बन के तैयार हो गया। तो ये हमारा एक्चुअल में माइक्रो पार्टिकल होता है जिसमें हमारे जो ड्रग के मॉलिक्यूल्स हैं वो डिस्पर्स हो जाते हैं या फिर यूनिफॉर्मली डिस्पर्स हो जाते हैं हमारे पॉलीमर के अंदर इस तरह से, और हमारा पूरा बन जाता है। अब जो माइक्रो पार्टिकल है ना, इसके अंदर हमारी दो चीज़ें और आती हैं, एक हमारा आता है माइक्रोस्फीयर और एक हमारा आता है माइक्रो कैप्सूल। यानी कि ये हमारे में टॉपिक अलग से भी हैं, लेकिन ये also a part of micro particle, यानी कि ये हमारे माइक्रो पार्टिकल के ही पार्ट है। क्योंकि ओवरऑल देखा जाए तो माइक्रो पार्टिकल हो गया, माइक्रोस्फीयर या माइक्रो कैप्सूल हो गए, ये हमारे एक्चुअल में है तो microencapsulation के एग्जाम्पल। अगर आपको microencapsulation को एग्जांपल पूछे तो आप इन्हीं को बोलोगे, माइक्रो कैप्सूल, माइक्रोस्फीयर या माइक्रो पार्टिकल बोलोगे। और अगर बिल्कुल ही अंदर का एग्जांपल आपको बताना है तो आप बोल सकते हो यहाँ पर एक तो यही हमारी कैप्सूल हो गई जेनटेक वाली है, इसके बारे में आप बोल सकते हो। कई बार हमारी जो एंट्री कोटेड वाली होती है वो भी हमारी इसी के अंदर एग्जाम्पल आती हैं, तो इनको आप यहाँ पर बोल सकते हो। पेंटाप्रोजोल सस्टेन रिलीज है, उसको भी आप बोल सकते हो एग्जाम्पल में। तो ऐसे बहुत एग्जाम्पल है जो आप यहाँ बोल सकते हो। अब इनको अब अगर आपका ये फाइव से सेवन में आता है तो ये आपने लिख दिया इतना, ये डायग्राम अच्छे से बना दिया। फिर जो माइक्रोस्फीयर और माइक्रो कैप्सूल है इसके बारे में भी आप इसमें इंक्लूड करके लिख देना, तब आपका ये जो बल्क हो पाएगा पूरा एग्जाम में, ये भी जरूरी है। तो माइक्रोस्फीयर की बात करें तो ये are small spherical and free flowing particle है। इनका भी जो डायमीटर साइज होगा वो लगभग वन से थाउजेंड माइक्रोमीटर तक होगा। अब इसमें जो हमारा ड्रग है वो मैट्रिक्स सिस्टम के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है, ये आप कर लेना। कभी कभी हमारा जो माइक्रोस्फीयर है इसी को हम माइक्रो पार्टिकल भी बोलते हैं, वही मैंने आपको बताया माइक्रो पार्टिकल के अंदर ही ये दोनों चीज़ हमारी आ जाती हैं। अब इसके अंदर क्या होता है, या तो हमारा ये पूरा इस तरह से इंट्रैप हो जाता है या कई केस में ये हमारा इस तरह से भी यहाँ पे अटैच हो जाता है साइडों पे। तो ये हमारे पूरे माइक्रोस्फीयर, माइक्रोस्फीयर है, या अगर आप इसका पूरा एक मेन डायग्राम बोलोगे तो आप इसको भी माइक्रोस्फीयर की तरह बोल सकते हो, जिसमें हमारे जो ड्रग पार्टिकल हैं वो पूरे में डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं मैट्रिक्स के थ्रू, इस तरह से हमारा। तो ये भी हमारा माइक्रोस्फीयर के अंदर ही आता है। अब माइक्रो कैप्सूल अगर देखा जाए तो इसको आप एक तरह से रिजर्वायर वाला सिस्टम बोलोगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, drug are enclosed within a uniform wall surrounding them, यानी कि कोई हमारा ड्रग है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है यूनिफॉर्म बॉल, हमारी बराबर बराबर मात्रा में हर तरफ क्या हो रखी है, एक बॉल दीवार सी बन रखी है पॉलीमर की। तो इस तरह हमारा पूरा हो जाता है और ड्रग हमारा इसके अंदर बंद होता है। तो ये हमारा एक रिजर्वायर वाला सिस्टम हो गया और ये हमारा माइक्रो कैप्सूल दे रहा था। कैप्सूल वर्ड आप सिंपल से रख लो, ये कैप्सूल है, इसके अंदर ड्रग भरा है। तो यहाँ पर जो ड्रग है वो हमारा इस पॉलीमर के साथ तो चिपका नहीं है, इसके अंदर ही बंद है। तो यही माइक्रो कैप्सूल का हमारा एक एग्जाम्पल है, तो ये आप यहाँ बोल सकते हो। बाकी इसमें हमारा वही है कि कोटिंग मटेरियल हमारा पूरे बाहर से ये Cover कर लेता है, ये डायग्राम आप बना देना, यही सारे हमारे माइक्रो कैप्सूल के बारे में एग्जाम्पल हो गया।
तो ये थे हमारे तीनों के तीनों टर्म। शॉर्ट में ही मैंने आपको बताया, एग्जाम में ज़्यादा नहीं पूछे जाते, अगर इन द केस आ जाते हैं तो आप खाली नहीं छोड़ोगे, तीनों के बारे में आप बना बना के यहाँ पे लिख के आ सकते हो। अब हमारा इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है मेथड्स ऑफ इनकैप्सुलेशन या microencapsulation technique या टेक्निक ऑफ microencapsulation. तो ये जो भी नाम से आए आपको सारा का सारा ये लिख के आना है। अब इसमें ये काफ़ी लेंथी है, तो मैं क्या करने वाला हूँ, आपको स्ट्रक्चर यानी कि इसका जो सॉरी डायग्राम है उस डायग्राम से आपको ये पूरी प्रोसेस समझाने वाला हूँ। और नोट्स के अंदर जैसे यहाँ तो मैंने लिख रखा है एक आध मतलब प्रोसेस में जैसे यहाँ पर ही है तो थोड़ा सा इनका वो नोट्स लिखना बाकी रह गया, तो वो मैं आपको नोट्स लिखने के बाद इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। अभी आपको मैं समझा दूंगा डायग्राम से, तो इस चीज़ से आप अच्छे से ये समझ लेना कैसे क्या होता है। तो अब अगर हम इसके क्लासिफिकेशन को समझे कहाँ कहाँ हमारे microencapsulation के टेक्निक यूज़ की जाती हैं, तो ये बेसिकली तीन पार्ट्स में हमारी डिवाइड हो सकती हैं। पहला हमारा फिजिकल है, दूसरा फिजियोकेमिकल है, तीसरी हमारी केमिकल प्रोसेस है। तो इसमें हमारा अगर जो फिजिकल के अंदर देखा जाए तो इसमें चार प्रोसेस है हमारी और चारों की चारों ही इंपॉर्टेंट है। Air suspension, multi orifice centrifugal process, pan coating और स्प्रे ड्राइंग कोटिंग, या इसमें हम स्प्रे कंजीलिंग नाम से भी इसको जानते हैं। कंजीलिंग करके हमारी एग्जाम में पिछली बार पूछी भी गई है, तो स्प्रे कंजीलिंग करके पूछी गई है। एयर सस्पेंशन हमारी आती आती है, स्प्रे ड्राइंग या स्प्रे कंजीलिंग करके। तो ये हमारी दो सबसे इंपॉर्टेंट वाली हैं, इनको आप ध्यान रखना। पैन कोटिंग हमारी ट्रेडिशनल हो गई, काफ़ी पुराने टाइम से यूज़ की जा रही है, तो कई बार इसके बारे में भी पूछ लेते हैं, इसको भी आप थोड़ा बहुत ध्यान में रखना। तो ये तीन को तो आप अच्छे से यहाँ पे कर ही लेना। इसमें अगर देखा जाए तो ये भी हमारे पिछले साल के क्वेश्चन पेपर में पूछी गई है, coacervation, phase separation method, इन दोनों को पूछा गया था, तो इन दोनों को तो हम काफ़ी अच्छे से करेंगे और इंपॉर्टेंट भी हैं, क्योंकि थोड़ी सी हमारे दिमाग लगाने वाली चीज़ है इसमें, तो ये हमारी इंपॉर्टेंट ऑटोमेटिक हो जाती है। इसको मैंने भी नहीं किया, आप छोड़ देना। यहाँ पे हमारी आती है पॉलीमराइजेशन और सॉल्वेंट एवेपोरेशन, तो इसको भी हम थोड़ा बहुत करके यहाँ पे देख लेंगे कैसे क्या है। मेन हमारे यहाँ पर air suspension, spray congealing, drying, यहाँ पे coacervation, phase separation method, pan coating simple है। तो ये तीन चार को हम बहुत ही ध्यान से पढ़ने वाले हैं, जो हमारे एग्जाम में काफ़ी बार पूछी जाती हैं। सबसे पहले हम समझते हैं एयर सस्पेंशन टेक्निक को यहाँ पर। तो इसको हमारे जो मतलब इनका नाम हमारा था डेल डब्ल्यू वर्स्टर था, इन्होंने इसकी खोज की थी, इसीलिए इसको हम जो है Worcester bed sorry Worcester suspension technique नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा है वर्स्टर एयर सस्पेंशन टेक्निक नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो यही इनका नाम भी है। बाकी इसको हम फ्लूडाइड बेड कोटिंग नाम से भी जानते हैं, ये इनके और नाम है, आप देख लेना। अब हाँ, इन्वेंट किया था इसको डेल ई वर्स्टर ने, इसीलिए इसको वर्स्टर एयर सस्पेंशन टेक्निक नाम से भी जानते हैं। अब डायरेक्टली मैं आपको इस डायग्राम से समझा देता हूँ, इसकी जो बातें हैं वो आप यहाँ पर पढ़ लेना। तो अगर आप यहाँ पे डायग्राम देखोगे आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। अब इस डायग्राम में समझ लो, सबसे पहले हमारा नीचे दिया होता है एक एयर का इनलेट, जिससे हमारी हवा एयर हमारी इसके अंदर इनलेट की जाती है, थोड़ी सी गर्म टाइप आप बोल सकते हो। यहाँ पर फिर हमारा यहाँ प्रेजेंट होता है, इसको हम जो है वर्स्टर इनलेटर नाम करके भी बोल सकते हैं। एक तरह से ये हमारा इसको हम जो है आ, कोटिंग जोन बोलते हैं, यानी कि यहाँ पर हमारी मेन कोटिंग की जाएगी, यानी कि यहाँ पर हमारे मेन माइक्रो कैप्सूल बनाए जाएंगे, तो इसको हम बोलते हैं एक्चुअल में कोटिंग जोन, वो हमारा यहाँ पे प्रेजेंट होता है। यहाँ पर हमारी परफोरेटेड बॉटम होता है, यानी कि यहाँ से हमारी जो हवा है वो यहाँ से पास करेंगे तो इसमें से हमारी हवा क्या होगी, इधर क्रॉस करेगी। तो ये चीज़ आप समझ गए। ये हमारा पूरा का पूरा मेटल है जो या तो स्टेनलेस स्टील का यूज़ मोस्टली हमारा इसी का ही किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे जो पार्टिकल है वो यहाँ पर फिल कर दिए जाते हैं, ये आप समझ गए। अब समझो कि इसमें हमारी प्रोसेस पूरी पूरी चलती कैसे है।
एक और चीज़ है, ये जो हमारा, ये हमारा होता है स्प्रे नोजल, यानी कि इसकी मदद से जो हमारा कोटिंग का मटेरियल है वो स्प्रे किया जाता है। स्प्रे को आप समझ सकते हो, किसी भी परफ्यूम वगैरह का आप यूज़ करते हो या कभी आपने किया होगा तो देखा होगा, उसको जब आप करते हो तो एकदम स्प्रे की फॉर्म में हमारी वो चीज़ अंदर का लिक्विड निकल के जाता है, वही हमारा ये स्प्रे नोजल एक तरह से होता है। अब समझो सारी की सारी कहानी क्या कैसे होती है। सबसे पहले हमारे जो कोटिंग कोर मटेरियल है, यानी कि जिसको हमें कोटिंग करना है, जिसको हमें microencapsulation में कन्वर्ट करना है, उस कोर मटेरियल यानी कि ड्रग को हम इसमें फिल कर देंगे तो वो हमारे इधर यहाँ पे रख जाते हैं। सिंपल सी बात है। इसमें हम क्या कर देते हैं, ये जो हमारा नोजल, यहाँ पर हम एटमाइज्ड एयर यानी कि जो हमारी हवा होती है एटमाइज वाली वो, और जो कोटिंग सस्पेंशन है यानी कि जिसके थ्रू हम अपने मटेरियल पर क्या करने वाले हैं, कोटिंग करने वाले हैं, जिसके थ्रू हम मेन क्या करने वाले हैं, ड्रग को, मतलब मेन अपना जो पॉलीमर है हमारा यानी कि जो कोटिंग मटेरियल है वो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। दो वर्ड आप याद रखना, एक हमारा कोर मटेरियल, एक हमारा coating material. Core material drug, coating material हमारा ये पॉलीमर है वो। तो वही यहाँ पर है कि कोर मटेरियल यानी कि ड्रग हमने इसमें भर दिया, कोटिंग मटेरियल हम यहाँ से इनलेट करेंगे, इसके अंदर पहुँचाएंगे। यहाँ पर हमारे एक एटमाइजर एयर यानी कि जो हमारे इस पार्ट को, जो हमारे ये सस्पेंशन जाएगा उसको छोटे छोटे पार्ट में तोड़ने का काम करेगा। यहाँ पर हमारी स्प्रे लगी हुई है, स्प्रे नोजल जो यहाँ से क्या करेगी, उस जो कोटिंग मटेरियल है उसको अंदर इनलेट करेगी। अब समझो सारी कहानी कैसे होती है। हमने यहाँ अपने ड्रग के पार्टिकल फिल कर दिए, यहाँ से हम क्या करते हैं, हवा भेजते हैं इनलेट एयर। हवा जब नीचे से जाएगी तो वो हमारी हवा क्या करेगी, इसको ऊपर उड़ाने का काम करेगी। अब अगर आपको याद हो तो बचपन में एक छोटी सी ऐसी बॉल आती थी, तो ये हमारा कुछ इस तरह का डिवाइस होता था कि यहाँ से हम इसको मुंह में लेके फूंक मारते थे, और जब यहाँ से फूंक मारते थे तो हमारी हवा इस तरह जाती थी। तो जो यहाँ हल्की सी प्लास्टिक की बॉल होती थी वो हवा में उड़ने लगती थी और उस पर मतलब इससे उड़ जाती थी और हवा में उड़ती थी, और हमें यहाँ से बैलेंस बना के हवा मारनी होती थी कि ना तो ये ज़्यादा ऊपर उड़ जाए और ना ये नीचे यहाँ पर गिर जाए, हवा में हमारी अटकी रहे। तो यहाँ से हम क्या कर रहे थे, हवा प्रेशर अप्लाई कर रहे थे और हमारे जो भी ये बॉल थी वो हवा में अटकी रहती थी। कुछ इसी प्रिंसिपल पे हमारा काम करता है एयर सस्पेंशन वाला, कि हम जैसे यहाँ से इनलेट हवा पास करते हैं, जो हमारे ये पार्टिकल है वो हल्के होते हैं भाई, सॉलिड छोटे छोटे पार्टिकल हैं सॉलिड के, तो वो हमारे यहाँ पर हवा में उड़ने लगते हैं। और जब वो हवा में उड़ते हैं तो कुछ पार्टिकल हमारे इसके अंदर चले जाते हैं और यहाँ से हवा हमारी कंटिन्यूस पास की जा रही है, यहाँ से वो हमा, हमारी हवा बाहर निकलती जा रही है। तो ये हमारे जो पार्टिकल है वो यहाँ पर उड़ने लगते हैं। तो जैसे ही हमारे पार्टिकल इधर उधर उड़ रहे हैं, जैसे ही हमारे पार्टिकल इधर उड़ेंगे, इसमें मेन हवा हमारी जो है इसमें दी जाती है। जैसे ही हमारी हवा यहाँ पे उड़ेंगे पार्टिकल, ये जो हमारा है एटमाइजर या स्प्रे नोजल है, ये स्प्रे नोजल से हम क्या करेंगे, स्प्रे को पास करते हैं, यानी कि जो हमारा कोटिंग मटेरियल है वो यहाँ पे पास किया जाता है। तो ये जो हमारे ये ड्रग के पार्टिकल है, यहाँ से हमारे स्प्रे के पार्टिकल ये ब्लू निकल रहे हैं, वो क्या करेंगे, वो इसके ऊपर क्या करेंगे, इस तरह से कोट यानी कि इसके ऊपर चढ़ने लग जाते हैं। चढ़ने लग गए, उसके बाद ये हमारा फिर हवा तो वही चल रही है, तो ये हमारे इधर आएंगे, यहाँ पे हवा कम होती है तो अब ये दोबारा क्या होंगे, नीचे गिरेंगे। जैसे ये इधर नीचे गिरते हैं तो यहाँ से हमारी हवा फिर आएगी और हमारी हवा क्या करेगी, इसमें फिर से हमारे इस जो हमारा इसको हम बोलते हैं कोटिंग जोन, इसके अंदर दोबारा हमारे पार्टिकल को भेज देगी, फिर से हमारे यहाँ पर स्प्रे लगेगी, फिर से ये जाएंगे। तो हमारे जो कोर मटेरियल है यानी कि ड्रग है वो इस तरह से हमारा इस तरह से क्या होता है, घूमता रहता है, यहाँ से फिर अंदर जाएगा, घूमेगा, अंदर जाएगा, फिर घूमेगा, अंदर जाएगा, फिर घूमेगा। और जो हमारे यहाँ से एटमाइज एयर है यानी कि यहाँ से जो कोटिंग मटेरियल है वो यहाँ छोटे छोटे पार्ट में हो गए, स्प्रे की फॉर्म में यहाँ से उन पार्टिकल के ऊपर लगता रहता है। और इस तरह करते करते जो हमारे ये मान लो कोई पार्टिकल है इसके ऊपर पूरी इस तरह की एक फिल्म बन जाती है।
और ये पूरी फिल्म बन जाती है हमारी कोटिंग मटेरियल की, और ये हमारा पूरा यहाँ नीचे जाता रहता है, जाता रहता है। और जैसे ही हमको लगता है सारे हो गए, हमको यहाँ पे मिल जाते हैं पैलेट्स, यानी कि पूरे हमको पार्टिकल मिल जाते हैं, पूरे माइक्रो कैप्सूल्स मिल जाते हैं छोटे छोटे। तो बस इसी तरह से हमारा ये पूरा एयर सस्पेंशन टेक्निक पूरी की पूरी काम करती है कि हमारे पार्टिकल यहाँ रखे हुए हैं, हवा जाएंगे, ये हमारे यहाँ से इधर जाएंगे, यहाँ से कोटिंग मटेरियल हमारा स्प्रे किया जाएगा इनके ऊपर, और ये धीरे धीरे हमारे इसके ऊपर लेयर चलती रहती है। अब ये जो हमारा कोटिंग है ये हमारी इस पर डिपेंड करती है कि जो पार्टिकल हमारा है वो कितनी बार यहाँ से सर्कुलेट हो रहा है, क्योंकि जितनी ज़्यादा बार होगा हमारा जो पार्टिकल है उस पर लेयर हमारी उतनी ही मोटी चढ़ेगी, उतनी ही ज़्यादा चढ़ेगी। और हम ये सर्कुलेट जो करते हैं वो उसी हिसाब से करते हैं कि हमें कितनी मोटी लेयर चाहिए किसी भी कोटिंग मटेरियल की चाहिए। तो इसी पर ये हमारा पूरा एयर सस्पेंशन का यहाँ पर सिस्टम टिका होता है। तो I hope आपको ये पूरा एयर सस्पेंशन का सीन समझ आ गया होगा। कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट करके यहाँ पे पूछ सकते हो। अब यहाँ पर अगर हम इसके कुछ और बातें करें एडवांटेज डिसएडवांटेज की, तो इसमें रैपिड कोटिंग होती है हमारी, इजी टू यूज़ है, लेबर ज़्यादा जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक पूरे चल रहा है, सुपीरियर कोटिंग क्वालिटी, क्वालिटी हमें काफ़ी अच्छी मिल रही है, लेस कोटिंग मटेरियल हमारा खत्म हो रहा है, यहाँ पे ज़्यादा खत्म नहीं होता। डिसएडवांटेज क्या है कि भाई हीट सेंसिटिव के जो कंपाउंड है वो हमारे यूज़ नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ से जो हमारी एयर पास की जा रही है थोड़ी सी हॉट की जाती है, गर्म। इसके पीछे रीज़न है कि यहाँ से जैसे हमारा ये जो है यहाँ से एयर भी पास की जा रही है, ये जो हमारा कोटिंग मटेरियल्स पे लग रहा है तो जो एयर है वो उसको थोड़ा सा ड्राई भी करती रहे, क्योंकि कोटिंग मटेरियल हमारा लिक्विड फॉर्म में है, सस्पेंशन लिक्विड है, तो वो थोड़ा गीला होगा, तो वो साथ के साथ हमारा सूखता भी रहे, सेकंड लेयर पे आए तब तक थोड़ा सूख जाए, फिर दोबारा कोटिंग हो जाए। इस तरह करते करते हमें एक ड्राई माइक्रो कैप्सूल मिले, ड्राई फॉर्म में हमको क्या मिले, अपना microencapsulation वाला प्रोडक्ट मिले। तो इसलिए ये हमें क्या चाहिए, ज़्यादा जो हीट सेंसिटिव वाले कंपाउंड है वो इसमें ख़राब हो जाएंगे, तो वो हम यहाँ पे नहीं कर सकते। ये बेसिकली हमारा सॉलिड पे ही होगा, क्योंकि लिक्विड तो उड़ेगा नहीं हवा में, सॉलिड के जो कोर्स पार्टिकल है हमारे वही यूज होंगे, बाकी इक्विपमेंट कॉस्ट हमारी थोड़ी सी हाई होती है। तो ये हमारे कुछ इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज हो गए, काफ़ी इंपॉर्टेंट था, मैंने आपको यहाँ बता दिया। <clears throat> सेकंड हमारे इसमें आता है मल्टी ऑरिफिस सेंट्रीफ्यूगल प्रोसेस। अब इसकी जो भी बात होगी वो आपके मतलब यहाँ पे लिख दूंगा, अभी केवल समझो कैसे क्या होता है। तो इस तरह का हमारा पूरा का पूरा एक इक्विपमेंट होता है। अब यहाँ पर आ, मतलब यहाँ पे नंबर वाइज लिखा है जिससे आप पूरे के पूरे इस चीज़ को समझ सकते हो। तो यहाँ पर ये जो हमारा लगा है, ये लगा एक रोटेटिंग शाफ्ट जो हमारी क्या हो रही है एक्चुअल में घूम रही है। अब ये जो हमारी घूम रही है तो यहाँ से हम करते हैं अपने कोर मटेरियल को इनलेट, और वो कोर मटेरियल यहाँ पे आपको दिख जाएगा। ये एक्चुअल में हमारा क्या है, कोर मटेरियल है, यानी कि ये हमारा एक्चुअल में क्या है, ड्रग है जो यहाँ पर यहाँ पे गिरता जा रहा है। ये चीज़ समझ गए। ये हमारी एक तरह से कन्वेयर बेल्ट आप बोल सकते हो, जिसको हम यहाँ पर बोलते हैं काउंटर रोटेटिंग डिस्क, जो एक तरह से हमारी इस तरह आगे मूव करती जा रही है, मूव करती जा रही है। तो ये पार्टिकल हमारे इस तरह से आगे जाते जा रहे हैं। इधर आप सिस्टम समझ गए कोर मटेरियल यानी कि कैसे हमारा जाता है। यहाँ पे हमारा होता है इस जगह से हम कोटिंग मटेरियल यानी कि जिससे हम क्या करेंगे, इनकैप्सुलेशन बनाएंगे, वो वाला मटेरियल हमारे यहाँ पे फिल किया जाता है, वो हमारा इसमें यहाँ पे भर के आ जाता है। फिर वो हमारा मटेरियल धीरे धीरे यहाँ पे नीचे जाता रहता है और इधर हमारे मटेरियल के कोर के साथ हमारा मिल जाता है और इधर जाता है। तो अब अगर यहाँ हम नंबर वाइज देखें तो पहले नंबर पे हमारा आता है रोटेटिंग सिलेंडर जो यहाँ रोटेट कर रहा है। सेकंड नंबर पे हमारी ये वाली जगह आती है जहाँ पर ये हमारा फिल किया जाता है। थर्ड नंबर पर ये वाला हमारा जगह, यहाँ से हमें प्रोडक्ट मिलेगा। फोर्थ नंबर पर आपको ये दिख जाएगा, यहाँ पे हमें मटेरियल ग्रूविंग एक तरह से खांचे वगैरह बने जैसे क्या है, तो ये हमारा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब समझो कि सारी की सारी कहानी चल कैसे रही है।
तो हमने जो हमारी कोर मटेरियल वाली जगह थी, यहाँ से हमने अपना जो भी कोर का पार्टिकल यानी कि हमारे जो एक्चुअल में ड्रग था वो हमने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। यहाँ से ही हमारा इस तरह से आगे चलने लग गया। पहली चीज़, यहाँ से हमने अपना कोटिंग मटेरियल भर दिया, तो कोटिंग मटेरियल हमारा लिक्विड फॉर्म में जो है वो हमारा यहाँ पे आया, यहाँ पे पूरा भर गया। उसके बाद वो हमारा कोटिंग मटेरियल ये इस जगह से जाके हमारा इधर चला जाएगा, यहाँ तक पहुँच गया, फिर हमारा बचा हुआ यहाँ पे नीचे लगा जाता है। तो ये जगह आप समझ गए कि यहाँ तक हमारा कोटिंग कोटिंग मटेरियल कैसे आ रहा है, ठीक है। दो चीज़ समझ गए। तीसरे नंबर पर हमारे यहाँ आती है मटेरियल ग्रुप। अब ग्रुप्स का मतलब होता है सांचा। सांचा मतलब आप लोगों ने <laughs> घर पे जब होली वगैरह होती है तो गुजिया वगैरह बनाई होगी, तो उसके लिए एक सांचा होता है, हम जो शेप देना चाहे वो शेप दे देते हैं। अब जैसे बच्चों के आपने डीआईवाई देखे होंगे जिसमें मतलब इस तरह के हमारे सांचे बने आते हैं एक तरह से, तो हम इसमें वो पूरी डी I fill कर देंगे पूरी की पूरी इसमें, और इसमें जो भी वो होगा, जे जैसा भी बना होगा वैसा हमको शेप मिल जाता है। उसी तरह के हमारे कुछ यहाँ पे सांचे बने होते हैं, और ये जो सांचा हमारे ग्रुप है ये एक्चुअल में ड्रग को, यानी कि यहाँ से हम कोर मटेरियल फिल कर रहे हैं, जो भी हमारा ड्रग है उसकी शेप तो है नहीं, तो इससे जैसे ही वो क्रॉस करेगा इसमें जिस तरह के हमको ये सर्कुलर चाहिए, हमको इससे सिलेंडर शेप में चाहिए, जो भी चाहिए वो सांचा हमें यहाँ से मिल जाता है और ड्रग हमारा उसी शेप में आगे यहाँ पर बढ़ने लगता है। तीसरा काम आप समझ गए। अब समझ लो कैसे सारी कहानी चली, हमने यहाँ से ड्रग भरा, ये हमारे रोटेट हो रही है, ड्रग हमारा आगे बढ़ रहा है, यहाँ जाके ड्रग को शेप मिल गया, ये हमारा ड्रग आगे बढ़ा, यहाँ से हमारा कोटिंग मटेरियल आ रहा है, सीरम यहाँ पे गया। अब यहाँ आने के बाद जो हमारा ये ड्रग है वहाँ पर इस कोटिंग मटेरियल की क्या हो जाएगी, पूरे का पूरे इससे लेयर चढ़ जाएगी, और यहाँ हमको जो कोटिंग मटेरियल है वो इस तरह का पूरा मतलब जो हमारा माइक्रो कैप्सूल थे वो हमको यहाँ पर क्या हो जाएंगे, मिल जाएंगे। तो इस तरह ये हमारा मल्टी ऑरिफिस सेंट्रीफ्यूगल वाला फोर्स चलता रहता है, यानी कि इस तरह पूरा यहाँ पर रोटेशन घुमा फरा पूरा चलता रहता है। तो यही था मल्टी ऑरिफिस, काफ़ी ज़्यादा ऑरिफिस यहाँ पर होते हैं। वैसे थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, शॉर्ट में आप ऐसे ही समझ लो, बाकी डायग्राम आप यहाँ पे याद कर लेना, आ, यही है सिंपल सी कहानी, ठीक है। बाकी इसके बारे में जो आगे कहानी है वो यहाँ पे मैं नोट्स जब प्रोवाइड करूँगा तो आपको कर दूंगा। तो ये था हमारा multi orifice centrifugal process. Third number पर हमारी आती है पेन कोटिंग। तो पेन कोटिंग अगर यहाँ देखी जाए तो सिंपल ये वाला आपने पहले भी पढ़ा होगा कि यहाँ पर एक हमारा इस तरह से होता है। अब इसको याद रखने के लिए आपके पास सबसे अच्छा ऑप्शन है, आपने जो मतलब लेंटर जब पड़ता है हमारा किसी भी छत वगैरह बनती है तो वहाँ के लिए हम सीमेंट वगैरह घोलने के लिए जो मशीन होती है उसको आप याद करके पेन कोटिंग को अच्छे से याद रख सकते हो। तो इसमें क्या होगा बेसिकली कि यहाँ पर हमारे ड्रग के पार्टिकल भर दिए जाते हैं, यहाँ पे हमारा लगा होता है एयर एटमाइजर इनलेट, यानी कि यहाँ से हवा पास की जाएगी और स्प्रे, यानी कि यही हमारा हवा और जो हमारा मतलब कोटिंग का मटेरियल है वो हमारा पूरा का पूरा इसी से फिल किया जाएगा। यहाँ से आएगा हमारा और यहाँ से हमारा मटेरियल यहाँ से इनलेट किया जाएगा। ये स्प्रे क्या करेगा, उसको डॉट डॉट यानी कि इस तरह हमारे स्प्रे की फॉर्म में करेगा और ये क्या होंगे हमारे ड्रग पार्टिकल के ऊपर वो स्प्रे होने लगेगा, हमारी एक कोटिंग बनने लगेगी। अब ये जो हमारा है ना, ये हमारा सर्कुलेट हो रहा है, यानी कि ये हमारा घूम रहा है, तो घूमेगा तो ऑब्वियसली बात है ये पार्टिकल हमारे ऊपर चले जाएंगे, ये नीचे आ जाएंगे, कोटिंग हमारी लगातार चल रही है, स्प्रे हमारा लगातार हो रहा है। तो इस तरह ये हमारा घूमता रहता है, घूमता रहता है, ये नहीं घूमेगा, ये हमारा घूमता रहेगा, पूरा जो पैन है पूरा का पूरा घूमता रहेगा और एक एक पार्टिकल के ऊपर हमारी यहाँ पर कोटिंग होती रहती है। और ये एयर है वो थोड़ी सी हमारी इसके साथ गर्म दी जाती है जिससे हमारी ये सूखने भी लग जाए, और जो गर्म एयर है वो एग्जॉस्ट, यानी कि यहाँ से हमारी हवा जो है बाहर भी निकलती रहती है, एग्जॉस्ट का एक तरह से पाइप लगा होता है। तो इस तरह हमारा पूरा का पूरा पेन कोटिंग काम करता है। बहुत ही सिंपल एंड ईजी है, आप बनाकर भी लिख सकते हो, बाकी नोट्स में आपको प्रोवाइड कर ही दूंगा।
तो ये था पेन कोटिंग, नीचे कोर मटेरियल है। यहाँ से हम क्या करेंगे, अपने एयर एटमाइजर इनलेट के थ्रू हम अपनी गर्म हवा जो हमारा कोटिंग मटेरियल है वो यहाँ पे स्प्रे के थ्रू क्या करेंगे, हवा करेंगे। यहाँ पे कोटिंग मटेरियल के ऊपर वो लगता रहेगा, कोटिंग मटेरियल हमारे घूम रहे हैं इस पेन की वजह से और हमको हर एक पार्टिकल के ऊपर क्या हो रही है, अच्छी खासी कोटिंग हमको देखने को मिल जाती है। तो ये था हमारा पेन कोटिंग वाला सिंपल सा फंडा। अब यहाँ पर हमारा आता है स्प्रे ड्राइंग या स्प्रे कंजीलिंग, दोनों थोड़े से डिफरेंस है, वो आप यहाँ पर समझ लेना कहानी। अब तक हम क्या कर रहे थे कि अलग अलग जगह से, यानी कि हम अपने कोर पार्टिकल, कोर मटेरियल जो हमारा ड्रग था वो और जो हमारा कोटिंग मटेरियल था, दोनों को हम अलग अलग जगह से इनलेट कर रहे थे। जो हमारा स्प्रे ड्राइंग है इसमें क्या है कि हम दोनों को एक साथ यहाँ पर भेजते हैं। कैसे? तो यहाँ हम बना लेते हैं एक इमल्सन। अब इमल्सन में क्या करते हैं, हमारे जो कोटिंग मटेरियल है उसको हमने यहाँ डाल दिया, ब्लैक आप दिख रहे होंगे, और यहाँ पर कुछ जो हमारे ड्रग पार्टिकल है, यानी कि जो हमारा एक्चुअल में कोर है, जिसको हमें क्या करना है, कोटिंग मटेरियल के थ्रू हमें क्या करना है, माइक्रो इनकैप्सुलेट करना है या हमें माइक्रो कैप्सूल बनाने हैं, उन दोनों ही पार्टिकल को हम यहाँ पर मिक्स कर देंगे। यानी कि हमने अपने ड्रग भी इसमें डाल दिया, अपने कोटिंग मटेरियल भी इसमें डाल दिया और दोनों को हमने यहाँ पर क्या कर दिया, एक तरह से इमल्सन फॉर्म कर दिया। सिंपल सी बात है। अब वो हमारा इनलेट दे दिया हमने इसके अंदर, और यहाँ पर हमारी लगी होती है स्प्रे नोजल, यानी कि हम एक तरह से एटमाइजर वाला बोल सकते हैं कि जो पार्टिकल को छोटा करके स्प्रे फॉर्म में इस तरह से निकालता है। यहाँ से हम पास कर रहे हैं इसके अंदर गर्म हवा। अब सारी कहानी समझो क्या हो रहा है, सिंपल सा मेथड है, कुछ ज़्यादा नहीं करना। यहाँ से हमारा फीड इनलेट आया, इस तरह एंट्री किया यहाँ पर। अब यहाँ पे एंट्री करेगा तो ये स्प्रे नोजल क्या करेगा, उसको स्प्रे की फॉर्म में यहाँ पे इस तरह से फेंकेगा। अब जब स्प्रे की फॉर्म में फेंकेगा तो हमारे जो ये ड्रग के पार्टिकल हैं ये वाले, ये हमारे, और यहाँ पे जो हमारे ये इमल्सन है वो पार्टिकल क्या करेगा, इसके ऊपर इस तरह से क्या हो जाएगा, Cover कर लेगा। मतलब इसको आप अगर एक एग्जाम्पल से समझो तो लेट करो कि आप क्या बना रहे हो, लड्डू बना रहे हो, और लड्डू बनाने के लिए आप इस तरह हम क्या करते हैं, बड़ी सी परात बोलते हैं यहाँ पर, उसमें आपने क्या किया, पूरा का पूरा मान लो बूंदी के बना रहे हो, आपने इस तरह डाल दिया। अब आपको क्या करना है, हर एक बूंदी के अंदर एक काजू मिलाना है मान लो। तो हम क्या करते हैं कि काजू जो हमारा या काजू जो बादाम है उसको भी हम इस तरह यहाँ पे पूरा का पूरा डाल देते हैं। यानी कि हमने इसी जो लड्डू का हमारा जो मिक्सचर है उसमें हमने काजू के भी एक एक पीस पूरे मतलब ऐसे बिखेर दिए। अब हम क्या करेंगे कि जैसे ही हमको इसके लड्डू बनाने हैं, हम क्या करेंगे, इतना जो मटेरियल है वो अपने हाथ में उठाएंगे और हम वहाँ पे क्या करेंगे, एक जो कैप्सूल है, सॉरी एक जो काजू या बादाम है उसको भी हम हाथ में मिला देंगे और ऐसे मिक्स कर देंगे पूरा का पूरा। यानी कि दोनों मटेरियल हमारे मिक्स थे, लेकिन उसमें क्या हुआ, जैसे ही जो लड्डू का पार्टिकल हमने इतना उठाया उसके साथ में हमारा एक काजू या कभी कभी हो सकता है दो काजू एक साथ आ जाए, कभी कभी हो सकता है एक आदमी एक भी ना आए। तो इस तरह हम क्या कर रहे हैं, सब में एक एक करके नहीं करेंगे, इस तरह मिक्स कर लेते हैं और उठा के हम क्या करेंगे, एक ऐसे काजू आ गया, ये पूरा हमारा बन गया। और इसी को आप इस तरह समझ सकते हो कि ये बाहर का हमारा पॉलीमर हो गया जो लड्डू का बाकी का मिक्सचर है, और जो काजू हो गया वो हमारा ड्रग पार्टिकल या कोर मटेरियल हो गया। तो इस तरह हमारा पूरा यहाँ पर चलता है कि यहाँ पे हमारा पूरा इनलेट है, जैसे यहाँ जाता है जो स्प्रे नोजल है वो छोटे छोटे पार्ट्स में इसको ऐसे डिवाइड करेगा, तो जो हमारा स्प्रे है वो भी घूम रहा है यहाँ पर, सॉरी जो हमारा कोटिंग मटेरियल है वो भी घूम रहा है, जो हमारा कोर मटेरियल है वो भी घूम रहा है। दोनों क्या करेंगे, इस तरह आपस में ट्रैप करके पूरा का पूरा माइक्रो कैप्सूल तैयार कर लेते हैं।
और जो हॉट एयर यहाँ से आ रही है वो क्या करेगी, वो इसको ड्राई करेगी। अब इसके अंदर थोड़ा बहुत हमारा सॉल्वेंट भी प्रेजेंट होता है, वो हमारा एवापोरेट हो जाएगा और हमको अच्छा कंसनट्रेटेड फॉर्म में क्या मिल जाएगा, पूरा का पूरा माइक्रो कैप्सूल बना हुआ मिल जाएगा। इसके अंदर हमारे यहाँ पर ये कोर मटेरियल है। कई जगह देखो आपको सिर्फ कोर मटेरियल भी नीचे जाते हुए मिलेंगे, कई जगह सिर्फ आपको जो है हमारा जो मतलब कोटिंग मटेरियल वो जाता हुआ मिलेगा, लेकिन मोस्टली केस में हमारा क्या होगा, माइक्रो कैप्सूल इस तरह से बन के पूरा का पूरा तैयार हो जाएगा। तो ये था हमारा स्प्रे ड्राइंग वाला पूरा का पूरा फंडा। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब इसमें एक और चीज़ आती है, स्प्रे कंजीलिंग वाली चीज़ आती है। तो जो आप अभी तक प्रोसेस समझे हैं, इसी प्रोसेस को थोड़ा सा मॉडिफाई करके मैंने यहाँ बना दिया। अभी मैंने इसके बारे में नहीं लिखा है, डायग्राम से आप डायरेक्टली समझ लो। तो एक हमारे यहाँ पे होता है फीड टैंक, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, फीड, जो भी हमारा फीड है वो हम भरेंगे। फीड हमारा सेम यहाँ पर रहेगा, इमल्सन की तरह रहेगा कि इसमें हमारा क्या रहेगा, मतलब जो हमारा कोर मटेरियल है वो भी और जो हमारा कोटिंग मटेरियल है वो भी, दोनों के दोनों चीज़ें रहेंगी। अब वो थोड़ा हमारा मेल्टिंग फॉर्म में होगा, मेल्टिंग मतलब पिघले हुए फॉर्म में होगा, थोड़ा सा आप मेल्ट फॉर्म में, वही हमारा इमल्सन आप समझ सकते हो मेल्टिंग फॉर्म में होगा। तो वो हमारे यहाँ पर है और ये हमारा पूरा गर्म है, हीट कंटिन्यूस प्रोवाइड की जा रही है जिससे हमारा ये मेल्टिंग फॉर्म में रहे। अगर हीट हम खत्म कर लेंगे तो ये हमारा जम जाएगा। तो वही है, यहाँ पे हमारी मेल्टिंग पॉइंट प्रोवाइड की जा रही है। यहाँ से हमारा फीड पंप है जो क्या करेगी, यहाँ से मटेरियल को लेके और इसके अंदर यहाँ पर जो हमारा स्प्रिंग पैन है पूरा का पूरा ड्राइंग वाला, उसके अंदर यहाँ पे भेजेगा। यहाँ पे लगा हुआ है हमारा एटमाइजर। एटमाइजर क्या करेगा, इस फीड टैंक को लेगा और इसको छोटे छोटे पार्ट में तोड़कर और इस तरह यहाँ पे छोड़ देगा। अब यहाँ पर जब छोड़ेगा तो थर्ड हमारी प्रोसेस होती है सॉलिडिफिकेशन। वो क्या करेगा, वो हमारे इनको, यानी कि ये जो हमारा मटेरियल होगा, जो फीड टैंक में हमारा पूरा मटेरियल है, ये कुछ इस तरह का है कि जब तक इसको ये हीट प्रोवाइड हो रही है ये मेल्टिंग पॉइंट में, लेकिन जैसे ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आएगा, या यहाँ पर हम कई बार कूलिंग गैस का भी यूज़ कर लेते हैं, जैसे ये नॉर्मल टेम्परेचर पर आएगा ये हमारे सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और यही हमारे माइक्रो पार्टिकल बन के तैयार हो जाएंगे। तो एक तरह से बोला जाए तो तीन यहाँ पर हमारी प्रोसेस होंगी स्प्रे कंजीलिंग में। पहले नंबर पे फीडिंग आएगी, जिसमें हमारा जो मटेरियल है यानी कि कोर मटेरियल है वो कोटिंग मटेरियल के साथ मेल्टिंग फॉर्म में पूरा का पूरा इसमें हम भर देंगे फीड टैंक में। वो हमारा फीड पंप के थ्रू इसके अंदर मतलब एटमाइजर तक हमारा पहुंचाया जाएगा। तो पहले हमारी फीडिंग प्रोसेस यहीं तक थी कि फीड पंप का यूज़ करके हम इस पूरे मेल्टिंग मटेरियल को यहाँ तक पहुँचा रहे हैं। फीड टैंक में हमारे दो चीज़ें होंगी, कोर मटेरियल और कोटिंग मटेरियल, दोनों आपस में मिक्स होंगे। किस फॉर्म में हमारे डिस्पर्ज होंगे, ये हमारे मेल्टिंग फॉर्म में डिस्पर्ज होंगे। उसके बाद एटमाइजर हमारे यहाँ से क्या करेगा, इसको स्प्रे करेगा इस पूरे ड्राइंग के अंदर। और यहाँ पर हमारा क्या होगा, जैसे इनको नॉर्मल, यहाँ पर हमारी गर्म नहीं है, जैसे इनको नॉर्मल टेम्परेचर मिलेगा ये हमारे सॉलिडिफिकेशन होकर सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे, मेल्टिंग से सॉलिड में आ गए और हमको यहाँ पर माइक्रो पार्टिकल मिल जाएंगे। चीज़ हमारी वही है जो यहाँ पर बन रही थी कि हमारे दोनों एक साथ थे, जो कि मैंने लड्डू वाला आपको एग्जाम्पल दिया कि दोनों आपस में एक एक हमारे ड्रग का पार्टिकल उस पॉलीमर के अंदर भर जाता है, वही हमारा कुछ इस तरह ये स्प्रे कंजीलिंग में भी काम करता है। ठीक है, बस फर्क इतना है, ये मेल्टिंग फॉर्म में होता है, ये नॉर्मल फॉर्म में होता है। यहाँ गर्म हवा देकर हम इसको सुखा रहे हैं, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, गर्म हवा से हटाकर हम इसको नॉर्मल टेम्परेचर पर क्या कर रहे हैं, सॉलिडिफाई कर रहे हैं। तो ये कुछ डिफरेंस था स्प्रे ड्राइंग और स्प्रे कंजीलिंग में। तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। स्प्रे कंजीलिंग वाला भी एग्जाम में पूछा गया तो आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हो। ठीक है, तो ये था हमारा चौथा यहाँ पर।
पांचवा हम समझते हैं को एजर्वेशन फेस सेपरेशन मेथड, ये भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो को एजर्वेशन के पहले आपको एक वर्ड समझना है, को एजर्वेट, ये हमारी चीज़ क्या है, इसको आप समझो। तो लेट करो कि आपके पास ये पानी है और पानी के अंदर कुछ हमारे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हमने डिजोल्व किए हैं। अब आप जानते हो कि भाई ऑर्गेनिक एक तरह से ऑयली नेचर के हो गए। अब ऑयल के पानी के साथ तो बनती नहीं है भाई, तेल को आप पानी में घोल तो सकते नहीं हो, तो वहाँ पर क्या होगा, जो ऑर्गेनिक हमारे मॉलिक्यूल्स है वो इस तरह होंगे। अब यहाँ पर आप समझो, अभी मतलब ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता, लेकिन केवल समझाने के लिए मैंने ये स्ट्रक्चर बनाया है कि लेट करो ये जो आपको ब्लैक ब्लैक दिख रहे हैं ये हमारे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, और ये जो ग्रीन ये आपको दिख रहा है ब्लू कलर में, ये हमारे पानी के मटेरियल मटेरियल है, पानी है हमारा एक तरह से। तो वो पानी क्या कर रहा है, इस ऑर्गेनिक फेस को इस तरह मान लो लेट करो कि इस तरह Cover कराए, लेकिन ये पॉसिबल नहीं हो सकता। रीज़न क्या है, इसके पीछे आता है हाइड्रोफोबिक फोर्स। हाइड्रोफोबिक मतलब पानी हेटेड फोर्स है। अब जो हमारे ये ऑर्गेनिक के मॉलिक्यूल्स हैं ये पानी में तो भाई हमारे घुलते ही नहीं है, आपको पता ही है फंडा, पानी में ये घुलेंगे नहीं। तो उस केस में क्या होगा कि ये पानी को साइड में हटाकर ये आपस में एक दूसरे के साथ क्या हो जाते हैं, कनेक्ट हो जाते हैं। और इस तरह से ये हमारे पूरे के पूरे जो ऑर्गेनिक के मटेरियल हमारे दो तीन तरह के हैं, कोई लिपिड फेस्ट है, अलग अलग टाइप के हैं, वो आपस में क्या हो जाएंगे, इस तरह से क्या हो जाते हैं, घुल मिल जाते हैं। तो ये जो हमारा इस तरह का पूरा एक कंपाउंड बन जाता है, इसी को हम जो है कोएजरवेट बोलते हैं। अब इसको डिफाइन करें, बोल सकते हैं कि टिनी स्फेरिकल ड्रॉपलेट, यानी कि एक स्फेरिकल शेप में पूरी ड्रॉपलेट है जो आप जिसके अंदर कुछ हमारे वेरियस ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स आते हैं। अब वो आपस में हेल्ड हो जाते हैं टुगेदर हाइड्रोफोबिक फोर्स के जरिए। यानी कि यहाँ पर क्या हुआ कि ये पानी के साथ तो बन नहीं रही थी, तो इन्होंने क्या किया, बीच के पानी को हटा दिया। यानी कि आप अगर ऑयल की आप ऑयल की क्या करना, ट्राई करना, आप पानी के अंदर ऑयल की कुछ इस तरह से बूंदें डालना अलग अलग, और कुछ देर बाद देखोगे वो ऑयल की बूंदें आपस में क्या हो जाएंगी, चिपक के और पूरी एक बड़ी सी बूंद बन जाएगी। क्यों बन जाएगी, क्योंकि भाई पानी के साथ वो मिलती नहीं है, तो वो अपने जैसा कोई ढूंढती है और यहाँ जाके जो बाकी की ऑयल की बूंदें उनके साथ मिलकर इस तरह का हमारा एक कोएजरवेट पूरा का पूरा बना लेंगी। तो ये हमारा कोएजरवेट यहाँ पे बन जाता है, ठीक है। अब हमको यहाँ पर क्या पढ़ना है, इसी कोएजर्वेशन टेक्निक का यूज़ कर, कोएजर्वेशन टेक्निक पढ़ लो पहले कि the separation of these two phases, यानी कि ये हमारा ऑयली फेस हो गया, ये हमारा लिक्विड फेस हो गया, इन दोनों फेसेस को हम अलग करेंगे, जो इसी प्रोसेस को हम कोएजर्वेशन बोलते हैं कि हम इन दोनों फेस को क्या कर रहे हैं, अलग कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम इसको क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम इस कोएजर्वेशन टेक्निक का एक्चुअल में यूज़ करके क्या करने वाले हैं, अपने पूरे के पूरे इसी का जो हमारे ये माइक्रो कैप्सूल है इसका फॉर्मेशन करने वाले हैं। कैसे करेंगे, तो इसके लिए हमारे तीन स्टेप यहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं। पहले नंबर पे आता है formation of three immiscible chemical phases. अब यहाँ पर हमारे तीन चीज़ें यूज़ की जाएंगी, वो आप समझ लो। पहले नंबर पर हमारा आता है कोर मटेरियल, वो यहाँ पर आप देख लिया। दूसरे नंबर पर आता है कोटिंग मटेरियल, जिसके बारे में आप जानते हो। थर्ड नंबर पर हमारा आएगा यहाँ व्हीकल, या इसको हम जो है सॉल्वेंट भी बोलेंगे। अब ये सॉल्वेंट हमारा एक्चुअल में क्या चीज़ है, ये सॉल्वेंट हमारे इस कोटिंग मटेरियल के साथ क्या करेगा, एक तरह से पूरा मिलेगा आपस में, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट या व्हीकल हम बोलते हैं। तो ये हमारे फॉर्मेशन करेंगे हम इन तीनों चीज़ों की, कैसे करते हैं आगे आप देख लेना। फिर हम यहाँ करते हैं deposition of coating material around the core material. अब हम अपने कोटिंग मटेरियल हमारा व्हीकल के साथ मिल गया, उसको हम इस कोर मटेरियल के साथ क्या करेंगे, पूरा राउंड राउंड कर देंगे। और थर्ड नंबर पर आता है रीडाइजेशन की अब हम जो हमारा पूरा कोटिंग मटेरियल बन गया कोर, उसको हम थोड़ा सा हार्ड करेंगे। कैसे करते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर चार मतलब बेसिकली यहाँ स्टेप दिए गए हैं।
तो समझो क्या कैसे। तो ये हमारा पूरा पॉलीमर का सॉल्यूशन है जिसके अंदर हमारे वही पॉलीमर के छोटे छोटे कंपाउंड है। अब हमने क्या किया, इसके अंदर डाल दिया कोर मटेरियल, यानी कि जिसको हमें क्या करना है एक्चुअल में माइक्रो कैप्सूल बनाना है, वो हमने यहाँ पर डाल दिया। तो अब यहाँ पर क्या होगा, फेस सेपरेशन होगा, जो भाई ऑब्वियसली होना है कि ये जो हमारे कोएजर्वेट पार्टिकल हैं ये हमारे यहाँ पर क्या होंगे, इस तरह से निकल कर आ जाते हैं। अब यहाँ पर वही फंडा चलेगा जो मैंने बताया कि कोएजर्वेट पार्टिकल आपस में क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे। तो वो कोएजर्वेट पार्टिकल हमारे जब आपस में जुड़ने आते हैं तो वो इस ड्रग को क्या करते हैं, घेर लेते हैं, क्योंकि ये अलग चीज़ है। तो इसके पास जाके क्या करते हैं, इस तरह से हमारे ये क्या करते हैं, यहाँ पर कवर होने लगते हैं। और जब ये यहाँ पर कवर हो जाते हैं तो जब और ज़्यादा कवर होते हैं तो कवर होते होते हमारी यहाँ पर क्या हो जाती है आपस में, यानी कि ये इधर कवर हुए, अब ये क्या करेंगे आपस में एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, जुड़ेंगे, क्योंकि भाई यहाँ कोएजर्वेटिव फोर्स हो गया। तो जब जुड़ेंगे तो इस तरह से ये आपस में पूरे मजबूत जुड़ के एक मेम्ब्रेन फॉर्म कर लेते हैं। और जब हमारे ये ड्रग पार्टिकल है, ये अंदर का ड्रग है और ये हमारी पूरी मेम्ब्रेन फॉर्म हो गई, तो ये हमारे क्या बन जाते हैं, माइक्रो कैप्सूल बन जाते हैं। यानी कि हमने इस कोएजर्वेशन टेक्निक का यूज़ करके एक्चुअल में माइक्रो कैप्सूल यहाँ पर फॉर्म कर दिया। तो इसमें हमारी चार, सबसे पहले क्या हुआ, कोर मटेरियल जो हमारे थे उसको हमने डिस्पर्स कर दिया in the solution of coating polymer, यानी कि इस जो पॉलीमर का ये सॉल्यूशन है ना, इसके अंदर हमारा कोटिंग का मटेरियल प्रेजेंट है और साथ में हमारे यहाँ पर क्या है, पॉलीमर का सॉल्यूशन, वही कोटिंग वाला हो गया, साथ में थोड़ा बहुत हमारा एक्वस वाला ये पूरा सीन प्रेजेंट है। जैसे ही हम ये करेंगे, हमारे जो कोएजर्वेट के पार्टिकल है वो उखड़ के आ गए यहाँ पर, तो वही है separation of coacervate from solution. जैसे यहाँ पर हुआ था हमारे कोएजर्वेट का कि यहाँ पर जो हमारे लिक्विड का जो था ऑर्गेनिक वाले वो हमारे अलग से दिखने लग गए थे, बाद में ये एक साथ जुड़ गए थे, तो वही हमारे यहाँ पर क्या होंगे, ये अलग से हमको दिखने लग जाते हैं। थर्ड स्टेप में क्या होगा, coating of core material by micro droplet of coacervate. अब जो हमारे ये कोएजर्वेट है ये भी एक तरह से हमारे यहाँ पर क्या है, as a coating material work करेंगे और ये हमारे इस ड्रग के ऊपर क्या करेंगे, इस तरह से अटैच होने लगेंगे। चौथे नंबर पे ये हमारे साथ में बहुत ज़्यादा जुड़ जाएंगे और ये फॉर्मेशन ऑफ मेम्ब्रेन करेंगे, मेम्ब्रेन को फॉर्म कर देंगे कोर पार्टिकल के अंदर और हमारा पूरा का पूरा माइक्रो कैप्सूल बनकर तैयार हो जाएगा। तो I hope आपको ये को एजर्वेशन वाली टेक्निक समझ आ गई होगी। थोड़ी सी टिपिकल यहाँ पर इसलिए क्योंकि यहाँ थोड़े अलग मेथड के लिए हम इसका यूज़ कर रहे हैं, वैसे हम इसको सेपरेशन के लिए यूज़ करते हैं, वही फेस सेपरेशन वाला मेथड है जिसकी मदद से हमने यहाँ पे माइक्रो कैप्सूल को तैयार कर लिया। तो I hope आपको ये पूरे समझ आ गया होगा। डाउट्स है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अब छठे नंबर पर हमारे आती है सॉल्वेंट एवापोरेशन वाली टेक्निक। अब इसको समझो, डायग्राम मैंने बनाया, बाद में लिखूंगा सारी कहानी। इधर हम लेते हैं polymer dissolve in organic solvent. हमने अपना जो भी पॉलीमर है जिसकी हमें कोटिंग करनी है, कोटिंग मटेरियल, उसको हमने किसी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर मिक्स कर लिया। यहाँ पे हमने ले लिया अपना ड्रग का पार्टिकल, जिस ड्रग के ऊपर हमको क्या करनी है, कोटिंग मटेरियल पूरा तैयार करनी है, वो हमने यहाँ पर ले लिया। अब पूरा ये हमारा मिक्स हो गया सॉल्व होने का। अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसके अंदर हम क्या करेंगे, ड्राई करेंगे। अगर हमें ये मिक्स करना है तो हम यहाँ पर सर्फेक्टेंट वगैरह का भी यूज़ करते हैं, क्योंकि भाई ऑर्गेनिक फेस कई बार मिलता नहीं है उसमें। सिंपल सी कहानी समझो जहाँ पर हो क्या रहा है, आपको ये देसी बनना पूरा समझाता हूँ। पॉलीमर के साथ हमने यहाँ पे लिया, यहाँ हमने ड्रग पार्टिकल लिया, दोनों को हमने मिक्स करके इस तरह सॉल्वेंट बना दिया। अब ये इसको हमने यहाँ जूम करके अगर देखेंगे तो यहाँ पर हम प्रोवाइड करते हैं थोड़ी सी एयर, यानी कि हॉट एयर, थोड़ा सा हॉट एयर। अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे ये गर्म चीज़ आएगी, जो हमारा सॉल्वेंट है वो क्या हो जाएगा, एवापोरेट हो जाएगा, यानी कि हवा में उड़ जाएगा। और जो हमारा ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर हमने मिक्स किया था, तो अब यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ पॉलीमर पॉलीमर बचेगा। तो वो पॉलीमर हमारा इस ड्रग के ऊपर रह जाएगा और इस तरह से हमारे क्या बन जाएंगे, माइक्रो कैप्सूल, माइक्रो स्फीयर बन जाएंगे। यहाँ पर माइक्रो स्फीयर बनते हैं। यानी कि सिंपल मैं आपको और थोड़ा डिटेल में बताऊँ तो लेट करो कि ये हमारा ड्रग का पार्टिकल है, ठीक है, सिंपल यहाँ पे आपको दिख रहा होगा।
तो लेट करो ये हमारा ड्रग का पार्टिकल है और ये हमारा क्या है, पॉलीमर वाला है। अब इस पॉलीमर को हमने थोड़ा स्टेबल करने के लिए इसके साथ हमने ये सॉल्वेंट का क्या मिला लिया, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट मिला लिया। अब क्या होगा, इसकी होगी इसके ऊपर कोटिंग जो हमने यहाँ पर मिक्स किया था। तो जब कोटिंग होगी तो अगर हम यहाँ पर कोट करें तो इस तरह ही हमारा पूरी कोटिंग हो गई और साथ में हमारा ये जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है वो भी मिला है। तो अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, हीट प्रोवाइड करेंगे, ड्राई करेंगे, सुखाएंगे। तो जैसे ही सुखाते हैं हम यहाँ पर तो ये जो हमारा ब्लैक ब्लैक वाला यहाँ था, जो हमारा ये सॉल्वेंट है, ये हमारा एक्चुअल में क्या होगा, सॉल्वेंट हमारा क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा, एवोपरेट हो जाएगा। और जब सॉल्वेंट हमारे यहाँ पर क्या हो गया, एवोपरेट हो गया, मैंने इरेज करके आपको दिखा दिया। तो जैसे ही हमारा एवोपरेट हो जाएगा, यहाँ पर हमारा ये अंदर का बचा ड्रग पार्टिकल और ये बाहर का हमारा बचेगा सिर्फ पॉलीमर पार्टिकल, और ये हमारा पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, माइक्रो कैप्सूल या माइक्रो स्फीयर हमारा पूरा का पूरा तैयार हो जाएगा। तो इस तरह हमारा सॉल्वेंट एवापोरेशन वाली टेक्निक काम करती है कि हमने एक तरह से ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का अपने, अ, मतलब इसको माइक्रो कैप्सूल या माइक्रो स्फीयर को बनाने के लिए हमने सिर्फ एज अ यूज़ कर लिया ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का यहाँ पर, और इसको हमने जैसे मिक्स किया, लास्ट में हम इसको ड्राई करेंगे तो सॉल्वेंट एवापोरेट कर देते हैं और हमारी दो चीज़ यहाँ पे सिर्फ रह जाती हैं, एक हमारा पॉलीमर, दूसरी हमारी ड्रग, और हमारा पूरा का पूरा माइक्रो स्फीयर यहाँ पे तैयार हो जाता है। ठीक है, माइक्रो स्फीयर क्यों तैयार हुआ, तो अगर आप ध्यान दोगे तो माइक्रो स्फीयर के अंदर हमारा जो ड्रग है वो डिजॉल्व होता है, और वही यहाँ पर हुआ है कि यहाँ पर एक्चुअल में हमारे ये क्या हो रहा है, पूरा का पूरा डिजॉल्व हो गया, क्योंकि हमने अच्छे से यहाँ पे क्या कर दिया, इनको मिक्स कर दिया। तो इस तरह हमारे ये सॉल्वेंट एवापोरेशन वाली चीज़ काम करती है। तो यही थी हमारी छठी टेक्निक। लास्ट में हमारी आती है पॉलीमराइजेशन वाली। तो पॉलीमराइजेशन आप सिंपल जानते हो कि वहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हमने एक ड्रग ले लिया, छोटे छोटे हमने पॉलीमर के पार्ट ले लिए, वो क्या करेंगे, इसके ऊपर पॉलीमर फॉर्म करेंगे और हमारा माइक्रो कैप्सूल फॉर्म हो जाएगा। तो ये सिंपल थी हमारी टेक्निक थी, उसके बारे में आपको लिखित में मिल जाएगा। बाकी अब हम अगर लास्ट अपना टॉपिक देखें तो हमारा बचता है application of, application of microencapsulation की इसके हमारे क्या क्या यूज हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो मैंने आपको पेज दिखाया उसी के अंदर आपको सारे यूज मिल जाएंगे कि it is use to design the control release, हम कंट्रोल के लिए फॉर्म कर सकते हैं, सस्टेन बना सकते हैं, प्रोलॉन्ग बना सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ बिटर टेस्ट को मास्क कर सकते हैं, यहाँ पे हम यहाँ पर जो जीआईटी या गैस्ट्रिक में जो इरिटेशन होती है उसको रिड्यूस कर सकते हैं। हम यहाँ पर जो कोर मटेरियल हमारा था उसको हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, जैसे विटामिन ए वगैरह है उसके ऊपर कोटिंग करके। हम यहाँ पर इनकम्पेटेबल जो सब्सटेंस है उनको सेपरेट कर सकते हैं एक तरह से, या हम यहाँ पर एक साथ मिक्स करके दे सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं एंट्री कोटेड डिजाइन वाली जो टैबलेट्स हैं उनको, अगर जिसमें जो जीआई में इरिटेशन करती हैं तो, और कुछ एग्रीकल्चर वगैरह में भी हमारे एप्लीकेशन यूज़ होते हैं। तो ये सारी एप्लीकेशन है, वही हमारी जो अब तक पढ़ा था वही सारी चीज़ें उनको आप बनाकर लिख के आ सकते हो। तो ये था हमारा ज़्यादा लंबा लेक्चर हो चुका है क्योंकि इसमें टेक्निक हमारी बहुत ज़्यादा थी। तो अब अगर एग्जाम में आपके पास आता है ये क्वेश्चन तो भाई सीधी सी बात है, आपके पास जो टेक्निक है वो हमारी सारी नहीं देगा, उसमें से वो दो चार टेक्निक देगा। इसमें एयर सस्पेंशन सबसे इंपॉर्टेंट है, पेन कोटिंग और स्प्रे ड्राइंग या स्प्रे कंजीलिंग वाली और कोएजर्वेशन वाली, ये तीन टेक्निक का आप बहुत अच्छे से ध्यान रखना। एक एयर सस्पेंशन, एक हमारी स्प्रे ड्राइंग या स्प्रे कंजीलिंग और एक हमारी कोएजर्वेशन वाली, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आप एग्जाम में जरूर लिख के आना। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको सारी की सारी कहानी समझ आ गई होगी। अब इन द केस अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।